Hello, hello, hello everyone. This is Avinash Sancheti from Navin Classes and CMA Inter के Gurugyan सीरीज में next and very important video जिसका बहुत सारे स्टूडेंट काफी देर से वेट कर रहे थे। सर, हमारे जो एग्जाम का Financial Accounting का पेपर होता है, 100 मार्क का पेपर, ओल्ड सिलेबस का पहला पेपर, न्यू सिलेबस का ग्रुप 1 का दूसरा या टोटल का थर्ड पेपर। सर, ये Financial Accounting का पेपर है तो बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि इस पेपर में अगर हम अच्छे से करते हैं तो वी कैन स्कोर बहुत ज्यादा marks, which will help us to complete the group का टोटल ऑफ 200। बट सर, ये पेपर ना अटेम्प्ट करते समय सर हम लोग को प्रॉब्लम होती है, पेपर थोड़ा लेंदी लगता है, जिसके कारण ना सर बहुत चीजें छूट जाती है पेपर में और मार्क्स हमारे कम हो जाते हैं। सर, किस तरीके से पेपर को अटेम्प्ट किया जाए, एक ऐसा कोई प्रॉपर सीक्वेंस जिससे अगर हम पेपर को अटेम्प्ट करें तो हम उस पेपर को कंप्लीट कर पाए टू द एक्सटेंट पॉसिबल, जितना मैक्सिमम हो सकता है उतना। तो सर बताइए हम लोग को। तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Financial Accounting, चाहे ओल्ड सिलेबस चाहे न्यू सिलेबस का पेपर आपको किस सीक्वेंस में अटेम्प्ट करना चाहिए, किस सीक्वेंस में अटेम्प्ट करना चाहिए। ये जो मैं इस, अ, पेपर के लिए बता रहा हूं, you can also follow for other practical papers like cost के लिए आप फॉलो कर सकते हो, कॉस्ट एफएम जो ओल्ड सिलेबस में है या मैनेजमेंट अकाउंटिंग जो न्यू सिलेबस वगैरह में है उसके लिए फॉलो कर सकते हो, क्योंकि वो भी प्रैक्टिकल पेपर है 100 मार्क के, तो उसके लिए ये सेम रूल आप अप्लाई कर सकते हो। देखो, पेपर को अटेम्प्ट करना, पेपर को प्रॉपरली अटेम्प्ट करना इज एन आर्ट, और उसको प्रॉपरली अटेम्प्ट करने के लिए you need to ensure, you need to ensure that you are, uh, in a, in a consistent speed right away from the beginning. ऐसा नहीं है इनिशियली स्लो स्लो चले, फिर बीच में थोड़ी स्पीड बढ़ा दी, लास्ट में नहीं समझ में आया तो जैसे तैसे लिख के आ गए, उससे पेपर अटेम्प्ट करने से कोई फायदा नहीं होता है। उस आर्ट को समझना पड़ेगा। सबसे पहले तो हमारा सबका ऑब्जेक्टिव यही है कि हम जितने ज्यादा से ज्यादा मार्क्स उठा सके। मैं जब स्टूडेंट था, मैं हमेशा एक स्ट्रैटेजी फॉलो करता था कि मैं कोई भी पेपर को अटेम्प्ट करूंगा ना, सबसे पहले पेपर में मैं उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करूंगा जिसमें मैं ज्यादा से ज्यादा स्कोर कर सकता हूं, जो लेस ट्रिकी हो, जो एक बार में फटाफट बन जाए, जहां पे मेरे को काटमकुटी नहीं करनी पड़े। और उसके बाद gradually I will go to the tough questions और दी लेंथी क्वेश्चंस और दी बड़े क्वेश्चंस, जिससे क्या होता था मेरा पेपर इनिशियली बहुत अच्छे से लिखा भी जाता था, जो चेक करता था उसके ऊपर एक प्रॉपर इंप्रेशन भी पड़ता था और मैं अपने paper time to time complete भी कर पाता था। तो वही स्ट्रैटेजी को मैंने आज आपके सामने रखने की कोशिश की है ताकि आपको भी वो पेपर अटेम्प्ट करने में बहुत हेल्प करे। सबसे पहले हमारे Financial Accounting के सब्जेक्ट में जब आप पेपर अटेम्प्ट करने बैठोगे, अगर आपको रीडिंग टाइम मिला तो बहुत अच्छा, नहीं मिला तो जो हमारा first part of the paper होता है ऑब्जेक्टिव्स, एमसीक्यूज, न्यू सिलेबस में सिर्फ एमसीक्यूज है, ओल्ड सिलेबस में एमसीक्यूज भी है, ट्रू फॉल्स भी है, फिल इन द ब्लैंक्स भी है, मैच द फॉलोइंग भी है। इस तरीके से पेपर पैटर्न है।
आप सबसे पहले जो आपको एमसीक्यूज इजी, ऑब्जेक्टिव इजी लगते हैं, उसी समय वहां पे वहीं पे क्वेश्चन पेपर पे पेंसिल से फटाफट करके छोड़ दो। सर क्वेश्चन पेपर में तो लिखना अलाउड नहीं है ना, दिस इज अगेंस्ट रूल्स। देखो अगर आपको लगता है दिस इज अगेंस्ट रूल्स तो आप अपने आंसर शीट का पहला पेज और दूसरा पेज ऑब्जेक्टिव्स के लिए छोड़ दो और जो जो आपको आता है वहां पे आप फटाफट फटाफट लिखते चले जाओ। अभी सारे एमसीक्यूज ऑब्जेक्टिव्स नहीं करने, जो आपको फर्स्ट साइट में देखते ही लग रहा है हाँ ये मेरे को पता है इसका आंसर ये होगा, फटाफट करते चले जाइए। जब आप इतना करेंगे ना, आप देखेंगे 25 या 30 मार्क्स में 14, 15, 16 मार्क्स आप देखेंगे आप पहली बार में फर्स्ट साइट पे अचीव कर लेंगे, which is a good thing. और ये करने के लिए आपको ना 5-7 मिनट से ज्यादा नहीं लगेगा, क्योंकि आप सिर्फ उन्हीं पर ध्यान दे रहे हो जो आपको लगता है आपको आता है, बाद बाकी एक बार आपने छोड़ दिया। पहले जो आता है उनको अच्छे से लिख लेता हूं ताकि मैं जितना मार्क्स कवर कर सकता हूं उतना कर पाऊं। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ये एमसीक्यूज करने के बाद, अभी मेरे एमसीक्यूज पूरे नहीं हुए, जो हो गए उनको टिक कर देना, जो नहीं या जो नहीं हुए उनको गोल कर देना, दोनों में एक काम करना, जो हो गया उनको टिक या जो नहीं हुआ उनको गोल करते जाओ ताकि पता रहे कि मेरे को ये वापस आके करने का है। इसके बाद हम लोग कहां जाएंगे, जो छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं, जैसे एक एक क्वेश्चन मान लो 14 या 15 मार्क का होगा इंडिविजुअल क्वेश्चन, उसमें आप जो जो क्वेश्चन में आपको 5 9 या 7 7 या 6 8 या 10 4 या 5 5 5 के तीन क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन दिखाई देते हैं ना, सबसे पहले आपको वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने चाहिए। रीजन दे रहा हूं, ये जो 5 मार्क्स, 7 मार्क्स, 8 मार्क के क्वेश्चन होंगे, इनमें हमेशा आप देखोगे एक तो देखे दिखाए टाइप के क्वेश्चन आएंगे, वैसे क्वेश्चन आपने पहले कर रखे होंगे। दूसरे, ये क्वेश्चन में जनरली ना ट्रिक कम होता है, जनरली इनमें जो पेचीदगी होती है, जो एडजस्टमेंट्स में डिफिकल्टी होती है वो कम होती है, स्ट्रेट फॉरवर्ड टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। प्लस इनको जब आप बनाने जाएंगे ना तो इनमें ज्यादा बनाने में टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि ये 5-7 मार्क के क्वेश्चन होंगे तो कॉम्पैक्ट क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। तो सबसे पहले मैंने इजी एमसीक्यूज को अटेम्प्ट किया, फिर मैंने खोजना शुरू किया जिस क्वेश्चन में मेरा ब्रेकअप दिया हुआ है 5 5 5 6 8 7 7, और जो मेरे को लगता है मेरे को दोनों तीनों पार्ट आता है, मैं पहले उनको लिखना शुरू करूंगा। इससे क्या होता है, एक तो इनिशियली गलतियां कम होती है, दूसरा आपका पेपर में मोमेंटम बढ़ना शुरू होता है, आप पेपर में एक लेवल पे आगे जाना शुरू करते हो। ये करने के बाद थर्ड में आप जा सकते हो शॉर्ट नोट्स एंड थ्योरीज में। ओल्ड सिलेबस में जो लास्ट क्वेश्चन है वो तो शॉर्ट नोट कंपलसरी आता ही है, जिसमें एक चॉइस रहती है। न्यू सिलेबस में भी लास्ट क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट ने थोड़ा थ्योरी को रखा है। अगर आपको लगता है वो जितने क्वेश्चन है उसमें से आपको बराबर आते हैं, आप लग, आप समझ रहे हो कि आप लिख सकते हो इनको अच्छे से बनाकर, you can attempt your short notes and theory वाला क्वेश्चन देन. सर मान लो तीन तो दिया है, तीन में दो आता है, एक नहीं आता है, एक को सर मन से बना के थोड़ा बहुत लिखना होगा, थोड़ा बहुत ही पता है बट दो मेरे को अच्छे से पता है, दो पूरा अच्छे से लिख दे, एक का जो है उसका जगह छोड़ दे, बाद में आके लिख देंगे। ये मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि एक 15 मार्क का प्रैक्टिकल जब आप गलत करते हो ना, बहुत ज्यादा मार्क्स कट जाते हैं, बट जो 5 5 4 का थ्योरी है उसको अगर आप लिखते हो ना तो इतने मार्क्स नहीं कटते जितना प्रैक्टिकल रॉन्ग होने से पूरा जीरो हो जाता है या स्टेप मार्किंग में बहुत कम मार्क्स आपको मिलता है।
इसके बाद जो बचे हुए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है, आप अब उनमें जाओगे, एक एक करके पढ़ना शुरू करोगे और उनको आंसर करना शुरू करोगे। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में मैंने पहले भी बोल रखा है, मैंने उसके लिए एक अलग वीडियो बनाया था, नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, तो हम कोई भी क्वेश्चन नहीं छोड़ेंगे, हम ट्राई करेंगे, हम सारे क्वेश्चन करेंगे। कोई चीज अगर मेरे को नहीं भी आ रहा है तो मैं तुक्का से, इंट्यूशन से या जो मेरा पढ़ा हुआ उसके हिसाब से जो भी लिख सकूं मैं लिखूंगा। एंड एट लास्ट जो हॉल कलेक्शन से आपके पास आ सके। एंड बच्चे पूछते हैं सर हॉल कलेक्शन होता है क्या? देखो ये ऐसे सामने सामने वीडियो में बोलूंगा तो लोग बोलेंगे ऐसा सर क्या सिखा रहे हैं, बट रियल में थोड़ा बहुत होता है, बच्चे करते हैं। इंस्टीट्यूट मतलब जो इन्विजिलेटर्स है वो भी, अ, वैसे ही आपको देखते हैं, उतना पूरा ऐसा नहीं होता कि स्ट्रिक्ट एनवायरनमेंट होता है, you can not turn your head etcetera, थोड़ा बहुत होता है। अगर थोड़ा बहुत होता है उससे आपको कुछ पता चलता है तो आप यूज कर सकते हो, अदरवाइज आप अपनी नॉलेज रखो ना, आप पढ़ के जाओ ना, उससे हो ही जाएगा हंड्रेड परसेंट। इसके बाद लास्ट में आप जाओगे बिग, बिग प्रैक्टिकल क्वेश्चन, जो 14-15 मार्क के बड़े-बड़े क्वेश्चन आते हैं। पार्टनरशिप से जो एक पूरा बड़ा क्वेश्चन आता है, सिंगल एंट्री से जो एक पूरा बड़ा क्वेश्चन आ सकता है। अगर ये 14-15 मार्क के क्वेश्चन आप लास्ट की तरह अटेम्प्ट करोगे ना, फायदा क्या होगा? पहले तो आपका मोमेंटम बना हुआ है, मोमेंटम बना हुआ है तो आपकी स्पीड एक अच्छी होगी लिखने की, आप अच्छे से लिख पाओगे। नंबर टू, अगर इन क्वेश्चन में कहीं जटिलता होती भी और आप अटेम्प्ट कर रहे हो और कुछ मिस्टेक्स हो भी गई तो वो एकदम लास्ट में आपके पेपर में जो चेक करेगा ना उसको वो चीज लास्ट में दिखाई देगी, इनिशियल आपका इंप्रेशन कभी खराब नहीं होगा। तो जब भी आप पेपर अटेम्प्ट करें आप हमेशा इसी सीक्वेंस के साथ चले, ये बेस्ट सीक्वेंस है। सर मान लो सारे ही बड़े क्वेश्चन, जैसे दिसंबर 22 के एक टर्म में हुआ था, सारे ही क्वेश्चन 15 15 15 15 मार्क के दे दिए थे, फिर उस क्वेश्चन में अगर वैसा कुछ आ जाए जिसमें सारे क्वेश्चन ही 14 14 15 15 मार्क्स के हैं, तो जो आपको सबसे अच्छे से आता है उसको पहले अटेम्प्ट करें and then go to the other questions. This is how you attempt your paper so that you can complete things on time. आपका पेपर बहुत प्रॉपरली अच्छे से आप लिख पाओ, सामने वाला जो चेक करे उसका भी एक इंप्रेशन अच्छा पड़े आपके पेपर पे। सर क्या हम लोगों को क्वेश्चन पेपर सीक्वेंस से नहीं लिखना चाहिए, पहले 1 फिर 2 फिर 3 फिर 4 फिर 5 फिर 6, ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ है रूल में। Sequence is not required, but हाँ वो चाहते हैं कि जब आप कोई एक पर्टिकुलर क्वेश्चन अटेंड कर रहे हो तो उसके जितने पार्ट्स है वो एक जगह पर आ जाए ताकि उनको चेकिंग में इजी हो। तो अगर आप क्वेश्चन नंबर 6 पहले अटेम्प्ट कर रहे हो चलेगा, बट 6 का अगर ए बी सी पार्ट है तो आप ट्राई करो ए बी सी एक साथ हो। इसमें भी सी बी ए कर सकते हो, सी ए बी कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, बट वो तीनों पार्ट एक साथ हो। सर मान लो किसी एक पार्ट में दो क्वेश्चन आता है, एक नहीं आता है, तो दो लिख दो, एक के लिए एक पेज जगह छोड़ के आगे बढ़ जाओ, बाद में आके लिख देना। ये थोड़ा स्मार्टनेस के साथ अगर कोई बच्चा अच्छे से पेपर अटेम्प्ट करता है ना, I think he और she will be able to complete the maximum part of their paper and उनका एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा and they will get their desired result. अब इसके लिए पढ़ाई आपको करनी पड़ेगी, मेहनत आपको करनी पड़ेगी। हमारे Gurugyan वीडियो, हमारे रिविजन्स वीडियो, हमारे एमसीक्यूज वीडियोस आप रेफर कर सकते हो, जिससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी आपके प्रिपरेशन में। Done. This is how you attempt your paper. Hope you like this strategy. Hope you'll follow this strategy and everything goes well. All the best for your exam. Thank you so much everyone. Bye-bye.